दोस्तों जो बाते में इस वीडियो में बताने जा रहा हूं वो काम आती है हमारी इस तरह के रास्तों पे लाइक नीचे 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 जाते हो आप इतना नीचे जाते हो तो और इस तरह के पहाड़ों पे आप हो तो उस टाइम पे आपको जरूरत है इस वीडियो को देखने की Welcome to DCV दोस्तों मैं अभी Comic Joki World का highest motorable village है at 15,000 50 feet वहां से नीचे उतर रहा हूं काजा की तरफ और यहां से सब कुछ बड़ा छोटा दिखाई देगा जब हम लोग नीचे की तरफ देखेंगे तो एक question लोग बार-बार पूचते थे की बहीं मतलब समय रहो ना automatic और manual के उपर एक मेरे वीडियो बनाया था और वहां पर अमशुर बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो की opinions सुनके अपनी choice change कर देते हैं जबकि opinion देने वाले को actual facts नहीं पता होते तो जब comic से नीचे उतर रहे हैं तो ये वीडियो बनाने का logic बनता है क्योंकि इससे better route नहीं है इस वीडियो को बनाने के लिए क्योंकि downhill आएंगे इसके अंदर तो हम बात कर रहे हैं कि how to drive an automatic on hills देखो दोस्तों एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा अगर आप लोग automatic गाड़ी को पहाड पर ऊपर चड़ा रहे हो तो ये manual से better perform करेगी क्योंकि आपकी गाड़ी कभी भी बन नहीं होगी और जो सबसे खतरनाक चीज स्टीप पहाड़ीयों पर होती है होती है कि आपकी गाड़ी स्टाल हो जाए तो पीछे की तरफ भागती है समझे आप तो automatic गाड़ीयों में mostly होता है hill hold और hill hold की वज़े से आपको बहुत मलत मिलती है और उसके साथ में गाड़ी स्टाल भी नहीं होता है तो जिन गाड़ीयों में hill hold होता है being a manual still अगर आप स्टाल कर देते हो तो वह function काम नहीं करता रिस्क बड़ा risk factor आपकी मतलब driving से निकल जाता है जब आप क्यों लिया जाए वो unnecessary headache जब आप उसका अवाइड कर सकते हो जब आप स्टीप भाड़ीयों पर जाते हो तो ऊपर जाते टाइम आपको बहुत मजा आने वाला है यह फैक्ट है उसके बाद में अब बात करते हैं हम लोग नीचे जाने की तो जब नीचे जाते हैं तो सबसे खतरा पैदा हो जाता है अब देखो सामने या क्या गहरे पह तो जो हम लिचे उतरते हैं उस टाइम पे तो आउत्मेटिक की ऑाटब की अपको अपना दिमाग या ओपको अपना नीचे इन पर लगाना होता है उतो असपेसिक सटप होते है जैसे वह ऊपर चाड़ रहा है तो उस पर लोड है तो तो उस टाइम पे बहुत सथया सा लोड इन दे सेंस के नीचे उतर ते टाइम लोड नहीं होता गेर बॉक्स पे तो उसको लगता है कि भई आर्पीम रेंज आगी जहां पर गेर चेंज करना हो गेर चेंज करता रहता है और स्पीड बहुत बढ़ जाते है तो वहां पर आते हैं तो तीन खत्रे एक तो या तो जिसको यह चीज पता नहीं जिसको यह टेकनिक पता नहीं और जो लोग डरते हैं या जो लोग डराते हैं दूसरों को वो ब्रेक पर पैर रखेगा हमेशा उस पीड को कंट्रोल करने के लिए वो सबसे रिस्क एफेक्टर होता है ब्रेक इस दी लास्ट इंग इन दी होता है गाड़ी को आप उस मोड में डालने के बाद में क्या होता है उस मोड में जाने के बाद कि गाड़ी का जो शिफ्ट रप्यम होता है वो काफी हाई हो जाता है लग बग रिड लाइन के अस पास बहुत जाता है तो वो आपको एंजिन ब्रेकिंग प्रवाइड करते ह क्योंकि आप वहाँ पर गेर्स को कंट्रोल कर सकते हो आप गेर्स को उतना ज्यादा हाई नहीं जाने दोगे एंड उस वजे से जैसे आपने सेकंड गेर में गाड़ी को डाल दिया तो अगर आपकी स्पीड बहुत लो होगी तो फरस्ट में चला जाएगा बट अगर आपके हम हाई हो गए अपकी स्पीड थोड़ी सी हाई होगी तो वो अप गेर में नहीं जाएगा और यही रीजन है कि यह आपको तोड़ा सा जादा एंजिन ब्रेकिंग देता है देखा अभी जो एक टरन आया है बहुत ही स्टीप है तो यहाँ पर अब जैसे मैं अब स्लो होंग गाड़ी अपने नीचे उतर रही है अगर इसमें भी अगर बहुत जादा हाई स्टीप स्लोप है लंबी स्लोप है जहां पर गाड़ी स्पीड पकड़ तो आप हलका सा ब्रेक पर टैप करके स्पीड को एक लेवल पर मिंटीन कर सकते हैं बट ब्रेक ड्राग करना एक बहु करते हो और अब्यूज नहीं करते गाड़ी को मतलब समझ रहे हो आप हमेशा फुल थ्रॉटल थाइप की ड्राइविन नहीं खरते तो रिलाइबिलिटी में भी ऐस सच इतनी कोई बड़ी दिक्कत नहीं होती है इन गीर बोक्स में इनका एक तरीका होता है कि आप रुकने क और शीर में जाड़ी चल रही है और मैं कुछ भी टस्नी करो और मुझे लग रहे है बहुँ स्लू है तो हलका सद्रॉटल पर टेप कर दो अगर आपको लगर रहे है बहुत फास्ट है तर्न के लिए तो हलका सब रेक पर टैप कर लो बट ग्राइंड मत करो और सामने जहां से अपने को दिखेगा काजा अब आज धुंद सी अन्य दिख जाएगा काजा तो दिख जाएगा तो यह है जो कहानी है कई लोग पूचरते इस चीज को मुझे यार वहां बैठके एक शहर में जहां पर स्पेसिफिकली आप वो चीज फील नहीं कर रहे तो मतला वह फी क्योंकि जब भी मैं कोई फोटो बी डालता हूं तो लोग तूचते है कि मतलब ऑटमेटिक तो पहाड़ों मिये वह नहीं भाई ऑटमेटिक इस बेटर अगर आप यूज करना जानते हो आपको थकाता नहीं है आप चिल करके लंबे रूट्स कर सकते हो I know very well पुरी लाइफ थोड़ा सा प्यार से यूज करो ऐसे हर टाइम उसके साथ में मतलब जबरदस्ती मत करो गले तरीके से शिफ्ट्स मत करो बहुत जादा लोड मत रखो इसको पर हमेशा क्योंकि ये एंजिन इतना जबरदस्त है इसमें टॉक जो है इतना जबरदस्त रहता है हमेशा ही तो अब यहां सा दिककत आपको आती नहीं तो देखो ये वाला पॉइंट है और नीचे हम लोग को दिखाई दे रहा है सम्तिंग सम्तिंग अब देखना है यहां से वह देखो जी नीचे वह देखो दिख जाए कुछ अब बहुत उचाई पर मोग उस टाम पर तो नीचे वैली सामने अपना काजा ही है काजा चलते हैं थोड़ा सा फ्यूल मन करेगा तो डला लेंगे अधर वैस सीधा निकल जाएंगे और सामने वाले पाहड तो भी दिखाई नहीं रहे तो बहुत उचाई पर हम लोग और अभी तो स्थीप आया नहीं है स्थीप तो अब आएगा नी 11th no sorry 11 km से यहां से तो डिपेंडिंग अपन यर नीड मेक यर चॉइस और भी कि बस चलाने का तरीका होता है यह बहुत इवाल वोचुके हैं इस आर एट सम लेवल हाँ मैनुल बहुत लोग मैनुल भी प्रेफर करते हैं बिगे जोग मैंटेनेंस उसके साथ में थोड़ा सा उनके साथ में क्या रहता है कि हो सकता है उनको लगता हो कि बहुत जरूरी है अगर आप चिल मार के एवल करना चाहते हो तोस्तों मैं फड़ावट से नीचे उतरता हूं मुझे दो दिन में अब वापस पॉंचना है और कोशिश की जाएगी कि कि जितना जादा जल्दी ट्रेवल स्टार्ट के जाए मौनिंग में लाइक अभी आज इस 7.44 राइक और मैं अल्रडी कुछ दिस्टेंस ट्रेवल कर चुका हूं तो आई होप जोग लोग कन्फ्यूज थे उनको कुछ मतलब इस चीज से फादा मिला हुगा इस वीडियो से अब इन रोड्स के लावा मतलब और मुझे नहीं पता की और इस से उपर के रोड्स क्या हूंगे जहां पर मतलब इस चीज मैं आपको बता सकता था 물 2. два में 1 MALE के यह किया हुए है मैंने अई एक यह की तो मैं एक अईसा इनसान नहीं हूं जो कि लव बिंग कर रहा हूं कि यह वो इसंटरह कुछ नहीं है जो जो कि ह면 थो कि कर रहा हूं और भू मैं कंपैरिजन कर रहा हूं तो सेम टाइप के रोडे विक्ल्स मैं पंपैलिजन करहा हम और हाहां उटमेटिक इस वे वे कमफर्टिबल सीटी में लोग सोचना कि जादा जरूरी है नहीं आपाणों पे बहुत है आर आप अजय कर दो आपको कुस अन्योर डर ढाविज नहीं राद दन गयस कभी भी स्टाल नहीं करोगी जाडी को आपको चीज छोड़ के फटाफट से गीर चेंज नहीं करना पड़ेगा अगर आपकी स्पीड कम हो जाती है तो यह चीजें बहुत मैटल करती है और आप बस स्मूद्ली ड्राइव करते वे आगे बढ़ते रह सकते हो कि संजे दोस्तों अब आए हैं वह बाले स्टीफिल से भी दिखा जेता हूं को मैं तो यह बाला सेक्षिन है यह सब बंद हो जाता है कुछ लाइक यह जून जुराई में खुलेगा दैन उसके बाद में यह ऑगर्स सेप्टमबर में बंद हो जाता है यहां पर 16-12-12 फीट की ब कुछ एक चोटी से विंडो मिलती है जहां पर आप आके इन चीज़ों को देख सकते हैं एक्स्पीरियंस कर सकते हैं तो अभी मैं ड्राइव मोड में चला रहा हूं देखो स्पीड कितनी ज्यादा बढ़ती जा रहे है अपने आप और यह अभी थार्ड गेर में होगी और फोर्थ में भी डाल देगी बट रास्ता मुझे दिख रहा है कि काफी दूर है अभी तर्न तो मैं मतलब काड़ी को फ्लो में जाने जाए रहा हूं तो यह अवस सारी की सारी आपकी मतलब को ड्राइविंग स्टाइल है को आप डेले देले चलाते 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 तो अभी यह अवसे बाड़ी भागती जा रहे है जब भूट जादा आपको कॉंफिडेंस जब पर ना हो तो आप मैंविल मोड में गीर कंट्रोल देर के चला सको तो अब ब्रेक ग्राइंड नहीं करने किसी भी संस में ब्रेक पे पैर हमेशा नहीं रखना है नहीं रखना है नहीं अब यह तो अब यह थर्ड गेर में भाग लेते हैं मैंने मैनल मोड में डाल दिया है एंड यह अपने आप साइकेंड गेर में कंट्रोल रखेगी स्वीर को अब एक स्टीप डाउनेल फिर से आएगा एंड यह तो पूरा का पूरा इस डाउनेल है अबी तो विलेट इट दोस्तो इस वीडियो में इतना ही कीप वाचिंग दीस सीवी बाबाए